बात जब इस शहर की होती है तो होती है कुदुब मिनार की लाल किले की इंडिया केट की या इस रंग भरे शहरों के शहर के किसे और जगा गे प्रेजन टाइं में दिली के शानों शौकत में उसके कई पुराने शहर खो गए है कई शहर जो एक जमाने में इस जगह की फहचान हुआ करते थी आज की एप्शोड में हम उस जमाने की बात करेंगे जब दिली दिल्ली का हुआ करती थी हाजआदो में करनने जलन में हमाँ міच व B도 कर दोक है कि टोक टाहिंली जो हहाँ ने पहले चहर ना है कि आपको रcision आपको पता है और डिली जो है साज शहरें ने बनाज था तो आज हम आया है है अपको पता है नियो बीजिकर के बना छेहर से बना था अनंगपल राजा का नाम था, दूसरे अनंगपाल ने, बस क्यों पहले, जो आज पहले, तो वह जब आया तो यहां पर ही आया अर टभी शहर का नाम, दिल對對. और उसके बाद जो है, अभी अभी जो हालत है, यहां पर पुरा का पूर्पूरा महरोली तो Cert हबाग लेकिन रुइंज है और रिमेंज है क्योंकि जो तोमरों के जितना भी चुछी पत्तर साट रहा आरवली का पत्थर है काफी ब्रिटल है काफी तूड जाता है इसलिए वो जो रिमेंस है, जैसे कुतुब मिनार आज भी अपनी पूरी शक्ल सूरत में मौझूद है लेकिन तोमरों को जितना ही बांदा हुआ है, वो आज खराब हालत है वो आज खराब हालत है पाइनली यू मेड इस तुछ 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 शास आने दे बहुत चड़ लिया, बहुत ही ऊचा नहीं है यह लेकिन स्टीफ है हम आ चुके है किला राय पितोरा पर पूरी महरोली ढूंडने के बाद हमें फाइनली यह जगा मिली है जो की लोकेशन पे भी नहीं यूजूली थी गूगल मैप से भी नहीं मिली भी नहीं किला पितोरा पूरी यूजुट जो है यह पुराना के यह रावली किला है, तो इसको और इशनली भी दिल्ली का लाल किला कहते है, और इशनल्फेनल किला तो यह और बहुत इंट्रिस्टिंग इंफोमिशन है अल्दो यहाँ पे सिर्फ इसकी दिवार जो है मेरे पीछे वो एग्जिस्ट करती है अब सिर्फ and it's as usual very silent, थोड़ा silent है और सिर्फ मुझे जंगली जानवरों की आवाद आ रही है कोरोना काल में अनलॉक के बाद जब अन्य जगाहों पर भीड खटा हो रही है हम पहुँचे ऐसे जगाहों पर जहां हमें भीड के परवाही नहीं करनी पड़ी हाई गाईज हाई हम अपने दूसरे डेस्टिनेशन पर आ चुके है जो कि है सूरज कुण इसका नाम शूरज कुणद इसलिए पड़ा क्यूंकि यह जो तोमर थे वह सूरज की देवता और को पूछते थे सान गौड को इसलिए इसका नाम सूरज कुण फेमस क्यूंद सथे मेला लगता है हर साल और लोग आते हैं यह फरीदाबाद एरिया के पास है जब हम आ रहे थे तो हमें अरावली का पूरा रेंज के बीच में से हम आ रहे थे वो देखने को मिला तो इतना पीसपुल है यहां पे काफी सारे रिजॉर्ट्स है तो इसलिए लोग जादा आते हैं बिकोज इसलेकर नाइस गेटवे अग दो अगे इवे शा जब पेसफल और थे खाए सब तो शबादी है यहां पेड़ों के नहीं पेड़ों के पीछ में चान्ती से चाहन पया पेड़ सकते हैं तो इल्डे सित फोर आवाल और और जोदों के पाहले पानल रिटनेशन है अपी आते हम पर पासावी और पासबूर तो अभी मैं यहां पे एक रिजॉर्ट है, Sunbird Resort, वही अंडर गई थी कुछने के लिए कि कैसा चर रहा है तूरिज्म का क्या सिस्टम है क्योंकि हमें बहार जाने को मिला कि रिजॉर्ट कुले हुए हैं, गैस सारे हैं, तो Sunbird Resort के जो मैनेजर हैं, उन्होंने हमें बताया है क तो की इन्होंने हो एक सिस्टम किया है, जिसमें एक वोक रहां रखर रहे हैं, ऑनके लिए रूमसर, थिसमें रागर घ्रती। सफार्ड क समय हैं, बताए किए को अंगरा को थिसलों मुध्याय को हाले हैं, उन्होंने नियों होग तूरिज्द फोरिज्यर का रहा हैं, ओम यह वारे है क्योंकि उनका कहना है वाल टूरिजम तो बंध है तुना है के लिए इंदर प्रश्थ था और अप्र प्रॉस्थ था लेकिन उसके बाद यह हमाई होगर गए तो उन्होंने अपने हिसाफ से डपल अपके अपको यह था इस सामने दिख लाल लिख रहा है कैता है है जो कि है पुराना किला और हमारे पीछे आप देख सकते हैं जो कि है हमाईयों की लाइबरी और एक थोड़ी फैसिनेटिंग बात है कि वह लाइबरी से गिर के मरे धे और उन्हांने सुसाइड नहीं किया था वह एक्सिडे इसाथ इंदरिप्रस्थ जिसको जो एरिया है ऐन्दरिप्रस्थ वहाँ से ए दरण गोंहें रवा इंदरिप्रस्थ कहे इन यहहाँ प्राना किला और हैं 우리가 कुंठी कर देखा करें कि ऐसा माना जयता है कि पंडवो का शहर इसा मान जाता है तो अपने मा के लिए कुंती के लिए एक मंदिर बनाया था और उस मंदिर के एक्जिस्टेंस अभी है और मैं बस यह कहना चाहता है कि दिल्ली में रह कि अगर आप वही पुराना रेड फोर्ट और वही इंडिया गेट देखे अगर बोर हो चुके तो आप यह तीन जगा जा सकत को अच्छे से समराइज करता है धूंड उजडे हुए लोगो में वफा के मोती यह खजाने तुझे मुमकिन हैं खराबों में मिले अगर बोद अब बोद आप उस अलसो और यह एक एपिसे आपको रखे आगे